नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में पारा शिक्षकों का विरोध शुरू, आकलन परीक्षा में सभी को मौका देने की उठी मांग। Jharkhand में पहली बार 30 जुलाई को पारा शिक्षकों की आकलन परीक्षा होगी। इस परीक्षा में वैसे पारा शिक्षक शामिल होंगे जो टेट पास नहीं हैं। जैक के द्वारा परीक्षा आयोजित करने की तैयारी चल रही है। इन सब के बीच पारा शिक्षक संघ ने प्रमाण पत्र सत्यापन नहीं होने की वजह से छूटे करीब 4000 पारा शिक्षकों को भी इसमें शामिल करने की मांग कर रहे हैं। बता दें, Jharkhand में पहली बार मानदेय बढ़ोतरी के लिए पारा शिक्षक से सहायक अध्यापक बने शिक्षक आकलन परीक्षा में बैठेंगे। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल ने इसके लिए 30 जुलाई को परीक्षा आयोजित करने का निर्णय लिया है। इस परीक्षा में वैसे प्रशिक्षित पारा शिक्षक शामिल होंगे जो Jharkhand शिक्षक पात्रता परीक्षा में सफल नहीं हुए हैं। इन परीक्षा में सफल होने के बाद इनके मानदेय में 10% की बढ़ोतरी की जाएगी। राज्य में लगभग 47,000 पारा शिक्षक हैं जो टेट पास नहीं हैं। इनमें से 43,000 पारा शिक्षकों ने आवेदन जमा किया है। शेष बचे करीब 4,000 पारा शिक्षकों के सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन नहीं होने की वजह से आकलन परीक्षा में आवेदन जमा नहीं हो सके हैं। प्रधान के अनुसार आकलन परीक्षा में वही शामिल हो सकते हैं जिनके प्रमाण पत्र सत्यापन की प्रक्रिया पूरी हो गई हो। वहीं राज्य में कुल 61,148 पारा शिक्षक कार्यरत हैं। इनमें से 14,042 पारा शिक्षक टेट यानी शिक्षक पात्रता परीक्षा पास हैं, जिन्हें आकलन परीक्षा में बैठने की जरूरत नहीं है। Ranchi के खादगड़ा में 5 बसों में लगी आग। Ranchi के खादगड़ा बस स्टैंड में लगी आग की जांच पुलिस के साथ फोरेंसिक टीम भी करेगी। फोरेंसिक टीम यह पता करेगी कि आग लगाने में किसी ज्वलनशील पदार्थ का इस्तेमाल किया गया था या नहीं। इन जांच से ये साफ हो पाएगा कि आग लगाने की घटना कोई हादसा है या फिर साजिश। बता दें, गुरुवार का दिन खादगड़ा बस स्टैंड के लिए काला दिन साबित हुआ। एक तरफ लोग जहां ईद उल अजहा की नमाज अदा करने के बाद कुर्बानी में व्यस्त थे, वहीं दूसरी तरफ पुलिस और अग्निशमन दस्ता 5 घंटे के अंतराल में 2 बार आगजनी की घटना से हलकान रही। आगलगी की इस घटना की जांच के आदेश दिए गए हैं। शिबू सोरेन ने रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव को लिखा पत्र। Jharkhand सरकार में समन्वय समिति के अध्यक्ष और झामुमो सुप्रीमो ने Jharkhand के इतिहास, भूगोल और भाषा का जिक्र करते हुए रेलवे स्टेशनों पर हिंदी, अंग्रेजी के साथ साथ बंगला भाषा में स्टेशन का नाम लिखने की मांग की है। उन्होंने अपने पत्र में लिखा है कि पूर्व में बंगला में भी नाम लिखा होता था, लेकिन विगत कई वर्षों से बंगला भाषा में लिखे नामों को मिटाया गया है। बता दें, Jharkhand मुक्ति मोर्चा के केंद्रीय अध्यक्ष और राज्यसभा सांसद शिबू सोरेन ने रेल मंत्री को लिखे पत्र में बताया है कि 1912 तक Jharkhand बंगाल प्रेसिडेंसी का हिस्सा रहा था। इसके बाद यह बिहार का हिस्सा बना। वहीं 1908 से जब भारतीय रेल अस्तित्व में आया और संपूर्ण भारत में रेल लाइन बिजनेस शुरू हुआ, तब स्टेशनों और हॉल्ट की स्थापना शुरू हुई। दक्षिण बिहार के वर्तमान भूभाग Jharkhand के सभी रेलवे स्टेशन और हॉल्ट के नाम पट्टी अंग्रेजी, हिंदी, बंगला एवं कई जगहों पर उड़िया में भी स्थान का नाम भी अंकित होता था।
Hemant सरकार का फैसला, पहले की तरह डिग्री कॉलेजों में होती रहेगी इंटर की पढ़ाई। Hemant सरकार ने बड़ा फैसला लेते हुए राज्य में डिग्री कॉलेजों में पूर्व की भांति इंटर की पढ़ाई जारी रखने का निर्णय लिया है। गुरुवार को शिक्षा सचिव के रवि कुमार के साथ जैक अध्यक्ष और सचिव की हुई बैठक में यह निर्णय लिया गया, जिसके बाद डिग्री कॉलेज में सत्र 23-25 के लिए नामांकन का रास्ता साफ हो गया। बता दें, राज्य सरकार ने डिग्री कॉलेजों में इंटर की पढ़ाई जारी रखने का फैसला लिया है। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन के निर्देश पर शिक्षा विभाग ने छात्र हित को ध्यान में रखते हुए यह निर्णय लिया है। गुरुवार को स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव के रवि कुमार और Jharkhand अधिविद्य परिषद के अध्यक्ष और सचिव के साथ हुई बैठक में राज्य के अंगीभूत एवं डिग्री संबद्धता महाविद्यालयों में इंटर की पढ़ाई जारी रखने का निर्णय लिया गया है। Ranchi से ट्रेन से बरहड़वा रवाना हुए Cm Hemant, हुल दिवस कार्यक्रम में होंगे शामिल। साहेबगंज में हुल दिवस कार्यक्रम में शामिल होने के लिए Cm Hemant सोरेन ट्रेन से बरहड़वा रवाना हुए। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन गुरुवार शाम Ranchi से वनांचल एक्सप्रेस ट्रेन से साहेबगंज के बरहड़वा के लिए रवाना हुए। शुक्रवार को मुख्यमंत्री भोगनाडीह शहीद स्थल पर माल्यार्पण कर कई कार्यक्रम में शिरकत करेंगे। बता दें, हुल दिवस के अवसर पर आयोजित कार्यक्रम में भाग लेने के लिए मुख्यमंत्री Hemant सोरेन Ranchi से भोगनाडीह के लिए रवाना हुए हैं। गुरुवार शाम वनांचल एक्सप्रेस से बरहड़वा के लिए रवाना होते हुए मुख्यमंत्री Ranchi जंक्शन पर मीडिया कर्मियों से बात करते हुए कहा है कि हुल दिवस पर आयोजित कार्यक्रम में भाग लेने जा रहे हैं। मुझे बहुत खुशी है कि उस स्थल पर जाने को लेकर इसके लिए ट्रेन का सफर कर रहा हूं। साहेबगंज पहुंचने के बाद आगे बातचीत होगी। Ranchi पुलिस ने 6 PLFI को किया गिरफ्तार। अपने सुप्रीमो दिनेश गोप की गिरफ्तारी के बाद उग्रवादी संगठन PLFI बहुत ही बुरे दौर से गुजर रहा है। हालात यह हो गया है कि अब कार्बाइन लेकर PLFI उग्रवादी लूटपाट की वारदात तक को भी अंजाम देने लगे हैं। 3 जून को PLFI उग्रवादी कुंवर उरांव ने अपने 5 साथियों के साथ मिलकर जुआ खेल रहे लोगों से लूटपाट की थी। इस मामले में कार्रवाई करते हुए पुलिस ने कुंवर उरांव सहित अपराधियों को गिरफ्तार कर लिया है। बता दें, 3 जून को Ranchi के तुपुदाना ओपी में जूरा मुंडा नाम के व्यक्ति के द्वारा यह मामला दर्ज करवाया गया था कि हथियार से लैस कुछ लोगों ने उनके और उनके साथियों के साथ लूटपाट की। लूटपाट के दौरान सभी अपराधियों ने आधा दर्जन से अधिक मोबाइल, 2 बाइक और कुछ हजार रुपए लूट लिए थे। Jharkhand के बाजार में 500 रुपये किलो तक मिलती है चींटियाँ। चींटियों को देखकर भले ही उन्हें खाने की कल्पना आप नहीं करते होंगे, पर Jharkhand में चींटियाँ 500 रुपये किलो तक बिकती है। बता दें, आप सोचेंगे कि चींटियाँ में तो न हड्डी होती है और न ही मांस, फिर कैसे लोग इन्हें खाते होंगे। इन चींटियों की चटनी बनाकर लोग खाते हैं। कोल्हान प्रमंडल में तो इन चींटियों से कई गांवों की अर्थव्यवस्था चलती है। इन चींटियों से यहाँ कई परिवार का पेट पलता है। अजीब है लेकिन लजीज है कि कहावत इन चींटियों पर फिर बैठती है, क्योंकि बाजार में इनकी कीमत इनसे बनने वाली चटनी के कारण मिलती है। बता दें, चींटी की चटनी को लोग चटकार लेते हुए खाते हैं। ये खाने में खट्टी मीठी लगती है। जो लोग स्वाद चख चुके हैं उन्हें मुंह में तो चींटी की चटनी का नाम आते ही पानी आ जाता है।
स्कूल ऑफ एक्सीलेंस में बच्चों के स्वागत की तैयारी जोरों पर। राज्य में अपग्रेड हुए 80 उत्कृष्ट विद्यालयों में 1 जुलाई से सत्र शुरू हो जाएगा। इन विद्यालयों में सत्र प्रवेशोत्सव के साथ शुरू होगा। Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद ने इसे लेकर सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों को दिशा निर्देश जारी कर दिया है। पहले ही इन विद्यालयों में 30 जून तक नामांकन प्रक्रिया पूरी करने का आदेश दिया गया था। परिषद द्वारा जारी निर्देश के अनुसार प्रवेशोत्सव का आयोजन सभी छात्रों, शिक्षकों एवं विद्यालय प्रबंधन समिति के अध्यक्ष व सदस्यों की उपस्थिति में आयोजित होगा। इसमें अभिभावक भी उपस्थित रह सकते हैं। नामांकित सभी छात्र छात्राओं का विद्यालय में बाल सांसद के सदस्यों द्वारा तिलक और पुष्प के साथ स्वागत किया जाएगा। Hemant सरकार पर दलितों को धोखा देने का आरोप लगाते हुए बोली बीजेपी, हार के डर से निकाय चुनाव टाल रही। Jharkhand हाई कोर्ट ने राज्य में निकाय चुनाव मामले पर Hemant सरकार को फटकार लगा चुकी है। ऐसा नहीं है कि Jharkhand सरकार हाथ पर हाथ धरे बैठी हुई है। हाल ही हुई कैबिनेट बैठक में सरकार ने निकाय चुनाव को जल्द से जल्द कराने के लिए कई अहम कदम उठाए हैं। हालांकि भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने गुरुवार को आरोप लगाया कि निकाय चुनाव में हार के डर से सरकार इसे टाल रही है। राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग का अभी तक पूर्ण गठन नहीं हुआ, आयोग अध्यक्ष विहीन है और दूसरी ओर राज्य सरकार कैबिनेट की बैठक में पिछड़ा वर्ग आयोग से ट्रिपल टेस्ट कराने का निर्णय लेती है। गुमला के आरकेडी कंपनी के दो मजदूरों की मौत मामला। गुमला जिला अंतर्गत सिसई प्रखंड के रेड़वा स्थित आरकेडी कंपनी के कैंप 2 में प्रतिनियुक्त एसआई उद्दल महतो ने मंगलवार को हुए दो मजदूरों की मौत के मामले में कंपनी के 6 लोगों के विरुद्ध आईपीसी धारा 287, 304 व 34 के तहत गुरुवार को केस दर्ज कराया। आरोपियों में आरकेडी कंपनी के जीएम संदीप सिंह शामिल हैं। धन्यवाद।